सभी श्याम प्रेमी भक्तों को जय श्री श्याम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। प्रेमियों, baba shyam की इन वीडियोज की सीरीज में अगला नाम आता है कि baba shyam की द्वादशी की पूजा कैसे करें। पिछली वीडियो में आपने देखा कि ekadashi ki puja kaise karen। जो प्रेमी हमारे साथ पहले से जुड़े हुए हैं उन्हें पता ही होगा कि हम अपनी वीडियो में किसी भी एक बात को दो बार रिपीट नहीं करते, फिर भी वीडियो थोड़ा बहुत लंबा हो जाता है, तो आप थोड़ा सा समय दिया करो। दूसरी बात, हम यहाँ आप सभी के लिए वो उपाय लेकर आते हैं जो बिल्कुल आसान होते हैं और आपको पैसा भी खर्च नहीं करना पड़ता, क्योंकि आधे से ज़्यादा प्रेमियों के फ़ोन आते हैं कि हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं और हमारी आर्थिक स्थिति बिल्कुल ही ख़राब है। इसलिए हम ऐसे उपाय लेकर आते हैं कि आपका कोई पैसा खर्च ना हो। हाँ, समय आपको देना पड़ेगा। देखो, जो ये वीडियो हम बनाते हैं वह समय आपको देना होगा। समय की जिम्मेवारी आपकी, काम की जिम्मेवारी श्याम की। आप तक वीडियो पहुंचाने की जिम्मेवारी बाबा ने हमें दी है। उसके लिए हम बाबा के तहे दिल से आभारी हैं कि बाबा ने ये सेवा हमें सौंपी है। जैसा भी हो सकेगा हम आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आते रहेंगे। जिन्होंने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी वीडियोज मिल जाएंगी। जो प्रेमी अभी तक baba shyam के लाइव दर्शनों से नहीं जुड़ पाए हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने अपना नंबर भी दिया है। आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए कि बाबा के ग्रुप से जोड़ो, हम आपको बाबा के ग्रुप से जोड़ेंगे। प्रेमियों, अब हम आपको बताते हैं कि द्वादशी की पूजा कैसे करें। देखिए, वैसे तो पूजा के हजारों तरीके होते हैं, हजारों विधियां होती हैं, लेकिन बिल्कुल आसान विधि है। जिन प्रेमियों ने पिछली वीडियो देखी है वो जानते होंगे कि ekadashi ki puja kaise की जाती है, तो हम आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे। वैसी ही द्वादशी की पूजा है। जो प्रेमी व्रत रखते हैं एकादशी का, वो द्वादशी के दिन सुबह सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर श्री सूर्य नारायण भगवान को जल देकर अपना व्रत खोल लें। जब आपने अपना व्रत खोला है उसी समय भगवान का भी व्रत खुला है, तो पहले भगवान को भोग लगाएं, फिर आप खुद भोजन करें। जो भोजन आप कर रहे हैं वही भोग भगवान को लगाएं, क्योंकि भगवान कोई और नहीं है, भगवान आपके परिवार का हिस्सा है। तो जो आप खा रहे हो वही भगवान खा लेंगे, कोई परेशानी नहीं होगी। प्रेमियों, ये मत सोचा करो कि कहीं गलती तो नहीं कर रहे, गलती नहीं होती, गलती तो उनकी है जो अभी तक भगवान के हुए नहीं है। आप तो हो चुके हो, कोई गलती नहीं है। द्वादशी के दिन आप खीर, चूरमा, मूंग चावल की खिचड़ी, बाजरे की खिचड़ी, कुछ भी बना सकते हो, कुछ भी। भगवान को भोग लगाओ तुलसी दल के साथ। हाँ, अगर उस दिन रविवार है तो तुलसी दल प्रयोग ना करें आप। एकादशी को खीर चावल नहीं बनाने, द्वादशी को कुछ भी बना सकते हो। भगवान को भोग लगाओ, भगवान अच्छे से भोग लगाएंगे। और जब भगवान भोग लगाते हैं ना, समस्त कायनात भोग लगाती है। सुबह भोग लगाओ, दोपहर को भोग लगाओ, शाम को भोग लगाओ। जो प्रेमी व्रत भी नहीं करते, भोग भी नहीं लगाते भगवान का, उन्हें भोग लगाने की आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ पूजा पूजा कर सकते हो, आपकी पूजा स्वीकार कर ली जाएगी, भगवान स्वीकार कर लेंगे। जैसे भी आप करोगे, गलतियां नहीं होती इन चीजों में। भाव सच्चा, जिनका भाव सच्चा होता है, जिनके अंदर से आवाज आती है कि मैं मेरे श्याम के बगैर नहीं रह सकता, बाबा उनकी पूजा स्वीकार कर लेते हैं। जैसे भी आपसे हो सके उसी प्रकार बाबा की सेवा करें, बाबा के श्री चरणों में खुद को समर्पित कर दें। आपका भाव मजबूत होना चाहिए। baba shyam हमेशा आप पर अपनी करुणामयी दृष्टि बनाए रखेंगे। कोई प्रेमी खाली नहीं जाएगा बाबा के दरबार से। प्रेमियों, यह वीडियो आप तक पहुंचाकर हमने अपनी सेवा पूरी कर दी। अब इसे अन्य प्रेमियों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी बाबा आपको देते हैं। देखते हैं कितने प्रेमी इस जिम्मेवारी को निभाते हैं। आप इस वीडियो को फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, अपने दोस्तों के पास, अपने रिश्तेदारों के पास पहुंचाओ और उन्हें भी बाबा के नज़दीक ले जाओ। baba shyam हमेशा आपको खुश रखेंगे। ऐसी ही अगली वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि जैसे ही हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें आपके फ़ोन पर नोटिफिकेशन आ जाए। जय श्री श्याम।